सो अब इस वीडियो में एक प्रॉब्लम डिस्कस करेंगे, वही finite automata to regular expression के corresponding कि state elimination elimination method का यूज़ करके इसके corresponding ये जो finite Automata है इसका Regular Expression कैसे लिखेंगे। तो रूल नंबर वन क्या है, वन बाय वन सारे रूल्स को अप्लाई करेंगे और uh, उसके बाद जो है स्टेट को एलिमिनेट करते रिजल्टेंट जो एक्सप्रेशन होगा वही Regular Expression होगा। तो रूल नंबर वन क्या है कि अगर कोई भी आपकी initial state है उसमें अगर कोई इनकमिंग एज है तो क्या करेंगे, एक नई initial state क्रिएट करेंगे। तो initial state कौन सी, क्यू वन, और इनकमिंग एज क्या है, क्यू थ्री से बी रीड करके हम क्यू वन पे पहुंच रहे हैं, तो ये इनकमिंग एज है। तो इसके corresponding क्या करेंगे, एक initial state क्रिएट करेंगे, suppose that Q I, okay, Q I से नल मूव कराएंगे और कौन सी स्टेट है, क्यू वन। तो ये हमने क्या किया, एक नई initial state क्रिएट की, अब इस पर कोई भी इनकमिंग एज नहीं है, ओके, और बाकी rest of the diagram as it is इसके साथ एड ऑन कर लेंगे। तो बना लेते हैं इसको। तो ये हो गया रिजल्ट, यानी फर्स्ट रूल अप्लाई करने के बाद ये आपको final डायग्राम ये मिल गया। अब नेक्स्ट रूल क्या है, नेक्स्ट रूल ये होता है कि final state देखते हैं। तो final state से क्या कोई आउटगोइंग एज है, तो यहाँ दो final state है, तो ये भी एक आपका final state है, इससे भी आउटगोइंग एज क्यू वन से क्यू टू पर है, क्यू थ्री से क्यू टू पर एक फाइनल यहाँ पे क्या बी, यहाँ से भी क्या है आपका आउटगोइंग एज है। तो अब क्या करेंगे, इसके corresponding एक नई final state क्रिएट करेंगे और इसके corresponding भी एक नई final state क्रिएट करेंगे। क्या मतलब इस बात का, अगर इसके corresponding हम final state क्रिएट करेंगे नल क्यू वन, अब क्यू वन के corresponding अगर हम नल ट्रांजिशन यूज़ करके suppose that Q Q F ले लिए, क्यू एफ वन, ये आपकी एक final state हो जाएगी और इसको नॉन फाइनल बना देंगे। और यहाँ के आपका A comma B Q two, Q two तो नॉन फाइनल ऑलरेडी थी, और क्यू थ्री को अब क्या कर देंगे नॉन फाइनल, क्योंकि ये भी फाइनल है ये भी फाइनल है, तो इसके corresponding भी क्या करेंगे एक नई final state क्रिएट करेंगे, suppose that Q F two है, ओके, ये हो गया। और ये जो एज इट इज़ है वो रहेगा ही, बी, यहाँ से बी का ट्रांजिशन है और यहाँ से बी का ट्रांजिशन है। यानी रूल नंबर टू अप्लाई करने के बाद ये रिजल्टेंट डायग्राम मिला। अब रूल नंबर थर्ड क्या है कि अगर more than one final state है state transition diagram में, तो क्या करेंगे इसको सिंगल final state में कन्वर्ट करेंगे। तो क्यू वन से भी नल लीड करके क्यू एफ वन पे पहुंच रहे हैं, क्यू थ्री से भी नल लीड करके क्यू एफ टू, तो इनको क्या करेंगे कंबाइन कर देंगे। तो उसको इधर इसको कंबाइन करके यहाँ ड्रॉ कर रहे हैं, ओके। तो ये हो जाएगा रिजल्टेंट डायग्राम, यानी इसके final state को क्या कर दिया, दोनों को क्यू एफ वन और क्यू एफ टू को कंबाइन कर दिया, उसका रिजल्टेंट हम ले रहे हैं क्यू एफ। तो यहाँ से भी नल लीड करके यहाँ फाइनल पहुँच रहे हैं, क्यू वन से भी नल लीड करके फाइनल पहुँच रहे हैं, ओके। अब क्या करेंगे, वन बाई वन सारे स्टेट को एलिमिनेट करेंगे except initial state and final state. तो क्यू वन, क्यू टू और क्यू थ्री को एलिमिनेट करेंगे, ओके। तो सबसे पहले अगर क्यू वन को एलिमिनेट करते हैं, तो अगर क्यू वन को एलिमिनेट करेंगे तो क्या हो जाएगा, डायग्राम इस तरीके से वो कुछ होगा। क्यू वन को अगर एलिमिनेट करेंगे तो क्यू आई से क्या करेंगे, डायरेक्टली हमें क्यू टू तक जाना होगा, क्यू आई से डायरेक्टली क्यू टू, और क्यू थ्री तो अभी प्रेजेंट है तो क्यू थ्री को एज इट इज़ रहने देंगे।
और यहाँ से इसका ट्रांजिशन बी है और इधर बी का ट्रांजिशन है और क्यू एफ है। ओके, ये फाइनल है। तो क्यू थ्री से यहाँ पहुँच रहे हैं कैसे, नल ट्रांजिशन से, ये हो गया। अब बाकी सारी चीज़ें देखो, क्यू आई से पहले क्यू आई से क्यू वन पे आ रहे थे, फिर क्यू वन से क्यू टू पे जा रहे थे, बट अब क्यू वन को हमने एलिमिनेट कर दिया। तो जब क्यू वन को एलिमिनेट कर दिया तो अब डायरेक्टली क्यू आई से क्यू टू पर पहुंचेंगे। तो क्या क्या चीज़ें रीड करके जा रहे हैं, नल ए कॉमा बी, तो क्या हो जाएगा null dot A comma B का मतलब ए प्लस बी, तो null dot A plus B which is equal to A plus B. तो इसका मतलब ये है कि अब क्यू आई से क्यू टू पर ए प्लस बी के थ्रू यहाँ हम पहुँच रहे होंगे। ओके, नेक्स्ट ये हो गया। अब आते हैं क्यू थ्री से क्या क्यू वन पे पहुँच रहे थे, देखो क्यू थ्री से क्यू वन, तो क्यू थ्री से क्यू वन क्या रीड करके जा रहे थे, बी से क्यू वन। लेकिन अब हमें क्या करना है कि क्यू वन तो है नहीं, तो क्यू थ्री से क्यू वन पे जा रहे थे और क्यू वन से क्यू टू पे जा रहे थे। तो हमें क्या करना होगा, डायरेक्टली क्यू टू। देखो ये पाथ भी फॉलो हो रहा है, देखो ये बात है क्यू थ्री से क्यू वन, क्यू वन से क्यू टू, तो अब क्या करेंगे क्यू थ्री से डायरेक्टली क्यू टू पे पहुंचेंगे वाया क्यू वन, तो क्यू वन प्रेजेंट नहीं है। अगर यहाँ डायरेक्टली इधर पहुंचेंगे तो क्या क्या रीड करेंगे, B followed by A plus B, B followed by A plus B. देखो क्यू थ्री से बी रीड करके क्यू वन पे पहुंचे, बट क्यू वन यहाँ है नहीं, अब हमें डायरेक्टली क्यू टू पे जाना है, तो वाया क्यू वन के थ्रू जाएंगे तो ये सारी स्ट्रिंग रीड करके यहाँ पहुंचेंगे। ये हो गया। क्यू वन से क्यू एफ तक पहुंच रहे थे, तो क्यू वन से नल रीड करके क्यू वन पे पहुंच, सॉरी क्यू आई से नल रीड करके क्यू वन और क्यू वन से नल रीड करके कहाँ पहुंच रहे हैं, क्यू एफ। तो null dot null which is equals to null, तो क्या हो जाएगा, डायरेक्टली हम यहाँ नल रीड करके इधर पहुंच रहे थे। ये हो गया। नेक्स्ट, क्या क्यू थ्री से क्यू एफ तक पहुंच रहे थे वाया क्यू वन? यस। यहाँ से बी नल, क्यू थ्री से बी रीड करके क्यू वन पे पहुंच रहे थे और क्यू वन से नल रीड करके क्यू एफ तक पहुंच रहे। तो अब क्या करेंगे, क्यू थ्री से डायरेक्टली क्यू एफ तक पहुंचेंगे तो क्या है यहाँ पे बी डॉट नल, तो बी डॉट नल क्या हो जाएगा, बी। तो स्टेट क्यू वन एलिमिनेट करने के बाद जो रिजल्टेंट डायग्राम होगा वो ही आपका ये बनेगा। ओके, बाकी जब अब क्या करेंगे, नेक्स्ट स्टेट कौन सी एलिमिनेट करते हैं, क्यू टू। तो क्यू टू को एलिमिनेट करेंगे, हम यहाँ ड्रॉ करते हैं, पहले इसको इरेज कर लेते हैं। ओके ओके, तो यानी क्यू आई और क्यू एफ और क्यू थ्री बचेगा। तो अगर इसको देखें क्यू थ्री अगर बच रहा है तो क्या क्या आएगा, क्यू आई से कहाँ पहुँच रहे थे, पहले तो क्या करते हैं, देखो यहाँ पैरेलल एज है, ये आपकी पैरेलल एज है, ये पैरेलल एज है। देखो यहाँ, यहाँ क्यू थ्री से क्यू टू पे जा रहे हैं और क्यू थ्री से इधर से भी क्यू टू जा रहे हैं, तो दोनों को क्या कर सकते हैं, कंबाइन। तो ये आपका क्या है, बी और ये, इनके बीच में क्या हो जाएगा, कॉन्कैटिनेशन, तो क्या हो जाएगा, प्लस बी। तो इस एच को यहाँ से हम एलिमिनेट कर देना, थोड़ा ईजी हो जाएगा इसको सॉल्व करना। नेक्स्ट, यानी यहाँ जो पैरेलल एज थी इसके साथ इसको क्या कर दिया, यूनियन कंबाइन कर दिया। यहाँ के नल ट्रांजिशन यहाँ से आ रहा है और बी भी आ रहा है, तो अगर इसको क्या कर दें, एक नल आ रहा है एक बी आ रहा है, तो क्या हो जाएगा, null plus B, B plus null, null plus B, किसी भी तरीके से, यानी इसको लेफ्ट साइड भी रखते हैं, इसको राइट साइड, किसी भी तरह रख सकते हैं, क्योंकि क्या है दोनों के बीच में प्लस है, तो कहीं भी लिख सकते हैं। अब क्यू आई से कहाँ जाना है हमको? क्यू थ्री पे जाना है। तो क्यू आई से क्यू थ्री पे जब क्यू टू एलिमिनेट कर रहे हैं तो पहले तो क्यू थ्री को चेक कर लेते हैं। देखो यहाँ से क्या करें, इसको रीड करके यहाँ पहुँच रहे हैं, फिर इसको रीड करके यहाँ पहुँच रहे हैं। तो क्या है, ये एक तरीके से लूप आ रहा है। तो इसका मतलब क्यू थ्री से पहले कहाँ जा रहे थे, क्यू टू, और क्यू टू से वापस क्यू थ्री पे आ रहे थे। तो यहाँ क्यू टू स्टेट है नहीं, तो अब यहाँ लूप पे क्या लिखेंगे, ये रीड करके यहाँ पहुँच रहे थे, क्या रीड किए थे, B followed by A plus B plus B, ये रीड करके यहाँ तक पहुँच रहे थे, यहाँ से रीड करके ये पहुँचे, फिर वापस आएंगे क्या रीड करके बी, तो कॉन्कैटिनेशन विद बी ऐसा लिखते हैं। ये रीड करके यहाँ पहुँचे, फिर वापस बी रीड करके यहाँ पहुँचे, तो क्या है ये क्यू, क्यू थ्री से क्यू टू पहुँच रहे थे और क्यू टू से फिर Q three, Q three Q two Q, इस तरीके से क्या है रिपीटिशन हो रहा है। तो अब स्टेट क्यू टू तो नहीं होगा, नहीं है, तो अब क्योंकि एलिमिनेट करें तो क्यू थ्री पे क्या हो जाएगा उसका सेल्फ लूप, ये हो गया। और ये क्या आपका क्यू एफ है। तो क्यू, क्यू आई से क्यू एफ पे जो भी ट्रांजिशन है वो एज इट इज़ रहेगा, क्योंकि कोई भी यहाँ, आ, जो है ट्रांजिशन डिलीट नहीं हो रहा। क्यू थ्री से क्यू एफ का एज इट इज़ वही रहेगा। क्यू थ्री से क्यू एफ क्या है, नल प्लस बी। अब आते हैं, ये इंटरेस्टिंग है, क्यू आई से क्यू टू पे जा रहे थे और उसके बाद क्यू थ्री, तो अब हम क्या करेंगे, डायरेक्टली क्या करेंगे, क्यू थ्री पे जंप करेंगे। तो क्यू आई से जब डायरेक्टली क्यू थ्री पे जाएंगे तो क्या क्या रीड करके जा रहे हैं, देखो ए प्लस बी रीड करके क्यू टू पे पहुंचे थे, ए प्लस बी रीड करके हम कहाँ पहुंचे थे, क्यू टू, और क्यू टू से बी रीड करके क्यू थ्री पे पहुंच रहे थे, तो क्या हो जाएगा फॉलोड बाई बी, यानी इतना सारा कुछ रीड करके अब क्यू थ्री पे पहुंचेंगे। क्लियर। यहाँ से एज इट इज़ वो उसका ट्रांजिशन रहेगा और क्यू थ्री से क्यू एफ का ट्रांजिशन एज इट इज़ रहेगा। क्यू टू स्टेट सिर्फ एलिमिनेट किए हैं, तो बाकी जितनी भी पाथ हैं, जो भी स्ट्रिंग रहेंगी वो उसको हमें यहाँ जो है रिप्रेजेंट करना होगा। तो ए प्लस बी से क्यू टू पे पहुँच रहे थे, तो ए प्लस बी से यहाँ तक क्यू टू पे पहुँचे। नेक्स्ट क्यू टू से बी रीड करके क्यू थ्री पे पहुँच रहे थे, तो इसलिए इसको कॉन्कैटिनेट कर दिया, इस और इस एच को कॉन्कैटिनेट कर दिया। और यहाँ लूप किसका है, पहले ये आ रहा है, यानी क्यू थ्री से क्यू टू पे जाना है और क्यू टू से क्यू थ्री पे जाते हैं। तो क्यू थ्री का सेल्फ लूप कैसे आएगा, इस तरीके से आएगा। नेक्स्ट, अब स्टेट अगर क्यू थ्री को एलिमिनेट करेंगे तो क्या होगा, क्यू आई, अब स्टेट क्यू थ्री को अगर एलिमिनेट करने जा रहे हैं तो बचा क्या हमारे पास, क्यू एफ ओनली। ओके, तो इसका मतलब पहले तो ये ट्रांजिशन एज इट इज़ है, तो क्यू एफ से नल रीड करके जो जा रहे हैं वो जा ही रहे हैं, बाकी सारी चीज़ हम लिखेंगे। तो क्या है यहाँ पे, A plus B followed by B, ये हो गया। अब यहाँ क्या है, इसका सेल्फ लूप है। ओके, तो यहाँ इसका अगर सेल्फ लूप है तो क्या करेंगे, बी ए प्लस बी, यहाँ भी ब्रैकेट है, B A plus B plus B followed by B, यानी ये सारी चीज़, इसका क्या हो जाएगा, स्टार। देखो ये हो जाएगा।
यहाँ से ये एज इट इज लिखा, ए प्लस बी फॉलोड बाई, क्योंकि अब क्या कर रहे हैं, क्यू आई क्यू थ्री को जब एलिमिनेट करेंगे तो क्यू आई से डायरेक्टली क्यू एफ पे जाएंगे, तो ये पाथ इधर फॉलो करते हुए बाकी ये तो है ही, यानी क्यू आई से क्यू एफ तो डायरेक्टली नल रीड करके पहुंच चुके हैं, इसमें कोई भी प्रॉब्लम नहीं है। बट यहाँ देखेंगे तो इसको देखना है, A plus B followed by B से क्यू थ्री पे पहुंचे, फिर इसका लूप है तो लूप पे क्या करेंगे, होल स्टार। तो ये पूरे एक्सप्रेशन का यानी जितना यहाँ आया हुआ है बी ए प्लस बी, यानी यहाँ भी ब्रैकेट होगा, B followed by A plus B plus B followed by B, इस पूरे का होल स्टार ये हो गया, प्लस यानी साथ में अब क्या करना है, क्यू एफ पे ये रीड करके पहुंच रहे हैं, तो इसके साथ यहाँ है कॉन्कैटिनेशन नल प्लस बी, तब जाके क्यू एफ पे पहुंचेंगे। ओके, तो ये एक्सप्रेशन होगा क्यू आई से क्यू एफ तक पहुंचने का। बट यहाँ क्या पैरेलल एज है तो दोनों को क्या करेंगे, यूनियन। तो यूनियन के लिए हम इसको यहाँ लिख दे रहे हैं, ये क्या हो जाएगा, चाहे इस पहले नल लिखो या ये लिखो, तो पहले नल लिख देते हैं, null plus A plus B followed by B, then bracket, फिर से ब्रैकेट बी, इसको यहाँ नीचे लिख दे रहे हैं, ये यहाँ तक है, ये हटाओ इसको eliminate, A plus B dot यानी कॉन्कैटिनेशन विद बी, ये यहाँ तक आ गया, फॉलोड बाय बी ब्रैकेट में A plus B plus B followed by B का होल स्टार, ये इतना आ गया। और उसके बाद क्या हो जाएगा, ये नल प्लस बी। तो ये इसका क्या हो गया, Regular Expression, ठीक है। Null plus A plus B followed by B, ये एक ब्रैकेट में इधर ये ए प्लस बी स्टार्टिंग वाला जो यहाँ हमने एलिमिनेट किया था, देन कॉन्कैटिनेशन विद बी, और ये एक इसका ब्रैकेट कहाँ क्लोज हो रहा है, देखो इसका ब्रैकेट, ये इसका ब्रैकेट है, इसका ब्रैकेट यहाँ हो रहा है, और इसका ब्रैकेट थोड़ा इसको और बड़ा बना दें, यानी ये वाला ब्रैकेट इसके साथ आ रहा है, ये वाला ब्रैकेट इसके साथ आ रहा है, और ये वाला ब्रैकेट इसके साथ आ रहा है। ये अलग से है, क्यों, क्योंकि यहाँ जो ये वाली ट्रांजिशन थी क्यू थ्री से क्यू एफ के लिए ये हो जाएगा, तो ये इसका क्या हो जाएगा, Regular Expression. तो अगर more than one final state है तो उसके corresponding क्या करेंगे, वही जो आपका रूल टू अप्लाई करने के बाद देन रूल थ्री अप्लाई करेंगे, और one by one simply state eliminate करते जाएंगे और चेक करते जाएंगे कि कौन कौन सी स्ट्रिंग आ रही है। सारे पॉसिबल पाथ जितने हैं उन सबको कंसिडर करते हुए एट द एंड जो एक्सप्रेशन मिलेगा वो हमारा Regular Expression होगा। और दूसरी इंपॉर्टेंट चीज़, क्या Regular Expression यूनिक आएगा किसी भी Finite Automata का? नहीं। क्यों? क्योंकि स्टेट हमने जो एलिमिनेट किया पहले Q one, Q two, then Q three, हो सकता है किसी ने पहले क्यू टू एलिमिनेट कर दिया देन क्यू थ्री, तो उसका Regular Expression जो है वो डिफरेंट आएगा। बट Finite Automata के corresponding जो स्ट्रिंग यानी जो कलेक्शन ऑफ स्ट्रिंग जो लैंग्वेज आएगी वो डिफरेंट नहीं होगी, वो सबका सेम आएगा। ओके, तो ये एक Regular Expression है। अगर मान लो पहले क्यू टू एलिमिनेट करें, क्यू थ्री एलिमिनेट करें, देन क्यू वन एलिमिनेट करें, तो उसका डिफरेंट Regular Expression आ सकता है। तो ये इस प्रॉब्लम के corresponding उसका ये सोल्यूशन है। ओके।